हेलो दोस्तों, welcome to my channel Knowledge Guruji. इस वीडियो में दोस्तों हम लोग इकाई का अंक निकालना सीखेंगे। इकाई का अंक हम लोग निकालना सीखेंगे कि जैसे कि एक क्वेश्चन दे दिया जाएगा, जैसे कि पहला क्वेश्चन ये है सात सौ छप्पन इंटू नौ सौ अड़तीस इंटू आठ सौ बहत्तर में इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो इकाई का अंक ज्ञात करने के लिए दोस्तों हम लोगों को सबसे पहले क्वेश्चन को देखना पड़ेगा और जो इसकी जो लास्ट डिजिट है तीनों की, उनको हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे। Six into eight into two multiply करके छः अड़तालीस, अड़तालीस दूनी छियानवे, और छियानवे जो में जो इकाई का अंक जो लास्ट में होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा, वो हमारा इकाई का अंक आ जाएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए दो, दोस्तों इसी प्रकार हम लोग दूसरा क्वेश्चन करते हैं। जैसे कि दूसरा क्वेश्चन है नौ सौ अड़तीस इंटू आठ सौ पैंतालीस इंटू तीन सौ चौरासी इंटू दो सौ बारह। तो इसमें भी दोस्तों हम लोग लास्ट डिजिट चारों में ले लेंगे और इनका मल्टीप्लाई कर देंगे। तो eight into five into four into two, अब इनका गुणा कर लेंगे, आठ पंच चालीस इंटू आठ, तो आठ चौको बत्तीस, तीन सौ बीस। और इसमें जो लास्ट डिजिट है वही हमारा इकाई का अंक हो जाएगा और यही हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए दोस्तों हम लोग कुछ और क्वेश्चन करते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और परीक्षा में आ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग तीसरा क्वेश्चन करते हैं। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है निम्न घातांकीय संख्याओं में इकाई का अंक ज्ञात करो। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में दोस्तों हम लोगों को कठिनाई होगी कि इकाई का अंक कैसे निकालें। तो इसकी सबसे आसान ट्रिक है, जो लास्ट में डिजिट दिखे इकाई का अंक वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इसमें दोस्तों इकाई का अंक हो जाएगा जीरो और इसमें सिक्स, घात जान जितनी भी हो लास्ट का डिजिट देखिए और वही हमारा आंसर हो जाता है। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अगर आपको पसंद आए। तो चलते हैं दोस्तों, हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ नई ट्रिक के साथ, जिससे कि आपको बहुत ही आसानी होगी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो मैं दोस्तों नई नई short trick लाता रहता हूँ, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो उससे पहले आपसे अलविदा लेता हूँ, बाय।